नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि सिर्फ दो मिनट में अब पहचान सकते हो आप मुर्गियों पर आई हुई हर बीमारी। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल की है सबसे बड़ी अपडेट, यह फिलहाल का है सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि अब आप यहां पर सिर्फ दो मिनट में पहचान सकते हो मुर्गियों पर आई हुई हर बीमारी। लेकिन मुर्गियों पर आई हुई हर बीमारी पहचानने का वह कौन सा तरीका है कि जिस तरीके के माध्यम से सिर्फ दो मिनट में अब आप पहचान सकते हो मुर्गियों पर आई हुई यहां पर हर बीमारी। एक बार आपको मुर्गियों पर आई हुई बीमारी का यदि पता चल जाए और उस हिसाब से यदि आप दवा पानी कर दोगे तो दोस्तों सौ प्रतिशत आपके फार्म पर कभी भी बीमारी पनप नहीं पाएगी। लेकिन जब तक आपको यह तरीका पता नहीं होगा कि किस तरह से आप मुर्गियों पर आई हुई बीमारी को यहां पर दो मिनट में पहचान सकते हो, एक बार आप यह तरीका जान लीजिए कि किस प्रकार से पहचानना है कि हमारी मुर्गी बीमार है या फिर नहीं, तो इसकी सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर आप अंत तक देख लीजिए। वीडियो पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal व्हाट्सएप number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर यहां पर लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया यहां पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। और आज desimurgipalan का यह व्यवसाय दुनिया भर में कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति और वयस्क आबादी के सदस्यों को लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता दिखा रहा है। इस व्यवसाय को चुनकर भारतवर्ष में ही नहीं तो दुनिया के हर कोने में बहुत सारे व्यक्ति दोस्तों लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहे हैं। सर जी, हमें भी desimurgipalan करना है, हमें भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है और करियर के ऑप्शन के तौर पर इस व्यवसाय को चुनना है, लेकिन डर लगता है कि कभी मुर्गियों पर बीमारी आ जाएगी और मुर्गियां यदि मर जाएगी तो हमारा तो बहुत बड़ा यहां पर नुकसान हो सकता है। ऐसे में दोस्तों मैं यह बात तो नहीं कहूंगा कि आप गलत है, लेकिन यह बात यहां पर करना चाहूंगा कि अगर आप आपकी इस डर को यहां पर दूर करना चाहते हो तो इस डर को दूर करने के लिए सिर्फ इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में ऐसा तरीका बताया गया है कि जिस माध्यम से 100% मुर्गियों पर आई हुई बीमारी को आप पहचान भी सकोगे और बीमारी को वहां पर 2 मिनट में समाप्त भी कर सकोगे। तो चलो दोस्तों, यहां पर समय जाया न करते हुए आपको डायरेक्टली पॉइंट की बात बताता हूं। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको यहां पर पता चले कि आपकी मुर्गी बीमार है तो ही आप इलाज कर पाओगे ना। हां सच बात है सर। तो देखिए दोस्तों, मुर्गी बीमार है या नहीं है पहचानने का क्या है आसान तरीका। तो देखिए दोस्तों, हमें एक ही काम करना है कि हमें प्रतिदिन सुबह सुबह और एक बार शाम के वक्त हमारा जो मुर्गी पालन का फार्म है वहां पर विजिट करनी है और एक ही बात चेक करनी है कि मुर्गियों की बीट कैसी है, मुर्गियों की टॉयलेट कैसी है। क्योंकि दोस्तों आयुर्वेद में बताया गया है कि कोई भी सजीव पक्षी हो, सजीव प्राणी हो, यदि उसकी बीट, यदि उसकी टॉयलेट वहां पर ठीक नहीं होगी तो समझ लीजिए कि वह पक्षी, वह प्राणी यानी वह बर्ड और एनिमल 100% दोस्तों वहां पर बीमार होने की संभावना है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों हमें बीमारी कौन सी है वह पता बाद में चलेगा, लेकिन पहले देख लीजिए क्या हमारी मुर्गी बीमार है। पहचानने का तरीका, अगर आपने प्रतिदिन अपने फार्म की विजिट की और आपको वहां पर अबनॉर्मलिटीज दिखाई दी, यानी कि क्या कि जो रेगुलर मुर्गियों की बीट होती है वैसी बीट नहीं है, बीट एक तो पतली है, बीट में फिर भी आ रहा है, बीट का कलर देख लीजिए, क्या वहां पर कलर हरा तो नहीं है, कलर पीला तो नहीं है, कलर चॉकलेटी तो नहीं है, कलर लाल वाला तो नहीं है, कलर सफेद तो नहीं है। अगर होगा दोस्तों तो यहां पर समझ लीजिए कि आपकी मुर्गी 100% बीमार है। और एक बार आपको पता चल जाए कि आपकी मुर्गी बीमार है तो उसके बाद हमें यहां पर उपाय योजना शुरू कर देनी है। लेकिन देखिए दोस्तों, ये पहला तरीका है कि जिससे 2 मिनट में आप समझ सकते हैं कि आपकी मुर्गी बीमार है या फिर नहीं। यानी कि बीट अगर आपको चेंजेस में दिखाई दे तो मुर्गी 100% यहाँ पर बीमार है। उसके बाद की बात दोस्तों क्या है कि आपको फीड पर ध्यान देना है। यदि मैं आपको यहाँ पर मिसाल देता हूँ, यानी उदाहरण देता हूँ कि समझो आपके पास 100 मुर्गियां हैं, 100 मुर्गियां यदि 100 ग्राम फीड रोज खाती है तो इसका मतलब है कि आपका 10 किलो फीड प्रतिदिन जाता है। लेकिन पिछले 2 दिनों से समझो आपका फीड 9 किलो, 9.5 किलो ही यहाँ पर जो है कंज्यूम हो रहा है, तो समझ लीजिए कि हमारे फार्म पर बीमारियों ने दस्तक दी है, हमारे फार्म पर ऑल इज वेल यहाँ पर नहीं है। यानी 2 मिनट में मुर्गियां बीमार है या नहीं पहचानने का आसान तरीका क्या है, एक तो पहली बात मुर्गियों की बीट और दूसरी बात मुर्गियां प्रतिदिन कितना फीड यहाँ पर खा रही है। अगर दोनों में यहाँ पर जो है दोस्तों आपको डिफरेंस दिखाई दे, यानी कि फीड कम खा रही है और बीट रेगुलर नहीं है, तो समझ लीजिए कि आपके मुर्गियों पर यहाँ पर 100% दोस्तों बीमारी आ चुकी है। अब बीमारी तो आ चुकी है समझ गए, लेकिन कौन सी बीमारी है पता नहीं है। तो ऐसी परिस्थितियों में क्या करना है, हमें यहाँ पर लेक्सिन पाउडर का इस्तेमाल करना है। लेक्सिन पाउडर ये क्या है दोस्तों, एक ऐसा पाउडर है कि जिसका इस्तेमाल करके बीमारी कौन सी भी होने दीजिए वो तुरंत बीमारी को वहां पर रोक देता है।
तो लेक्सिन पाउडर इस्तेमाल करने का तरीका बतलाता हूँ कि आपको ये दो लक्षण दिखाई दे कि टॉयलेट में चेंजेस है और उसके बाद मुर्गियाँ फ़ीड कम खा रही है तो आपको एक लीटर पानी में एक ग्राम लेक्सिन पाउडर मिलाकर घोलकर दे देना है। अगर आपकी मुर्गियाँ दिन भर में पंद्रह लीटर पानी पीती है तो पंद्रह ग्राम दीजिए, दस लीटर पानी पीती है तो दस ग्राम दीजिए, यानी कि एक लीटर पानी के लिए एक ग्राम की मात्रा यहाँ पर सुझाई गई है। तो इस हिसाब से दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल तीन दिन करना है और तब रेगुलर पानी नहीं देना है, सिर्फ इसका ही डोज चलाना है। इस माध्यम से छोटी बड़ी कोई बीमारी हो तो उसको सहजता से लेक्सिन पाउडर समाप्त कर देता है और जो कुछ बीमारियां होती है वो 70 से 80 प्रतिशत इस एक पाउडर के और अर्ली स्टेजेस में, यानी कि बहुत शुरुआती स्टेज में अगर आप डिटेक्ट कर लेते हो, यानी पहचान लेते हो कि बीमारी आने की शुरुआत हो रही है, तो इस लेक्सिन पाउडर का इस्तेमाल करके आप मुर्गियों पर आने वाली हर बीमारी को यहाँ पर 100 प्रतिशत रोक सकते हो। तो दोस्तों यह आसान तरीका है कि जिस माध्यम से आप बीमारी को दो मिनट में पहचान भी सकते हो और उसका उपाय भी कर सकते हो। आ, लेकिन दोस्तों बहुत सारे मुर्गी पालक भाई है कि जिन्हें ये जो दिक्कतें समझ में नहीं आती, उनको तो बड़ा व्यवसाय करना है, लाखों का मुनाफा करना है, तो ऐसे में आपको उचित मार्गदर्शन की आवश्यकता है, जो मार्गदर्शन देने की कोशिश मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। अगर आपको मेरा मार्गदर्शन चाहिए तो आप तुरंत संपर्क कर सकते हो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। यहाँ पर बातचीत मैं खुद आपसे करूँगा, उसके बाद समझाऊंगा कि मैं आपको मार्गदर्शन किस प्रकार से दूंगा। मार्गदर्शन दोपहर तीन से लेकर आठ के दरमियान आपके हर सवाल का जवाब आपको दिया जाएगा और ये जो मार्गदर्शन होगा दोस्तों प्रतिदिन होगा। उसके बाद दोस्तों उत्पादन से लेके बिक्री तक, यानी प्रोडक्शन टू मार्केटिंग, हर एक जानकारी आपको मैं देता रहूँगा, जिससे दुनिया की कोई भी ताकत आपको इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। लेकिन मेरे साथ जुड़ने का क्या है तरीका, तो देखिए दोस्तों, भारतवर्ष के किसी भी कोने में रहते हो आप तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस नंबर पर कॉल कर देना है और आपकी मेरी बातचीत हो जाएगी। मैं सब आपको समझाऊंगा किस प्रकार से हमें आगे बढ़ना और उसके बाद पाँच सौ रुपये के केवल मासिक शुल्क पर आप मेरे साथ जुड़े हुए रह सकते हो, जिस माध्यम से हर एक जानकारी पाके आसानी से आप इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो। और उसी के साथ दोस्तों हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप भी ओपन कर दिया है। अगर इस व्हाट्सएप ग्रुप में आप जुड़ना चाहते हो तो मुफ्त में जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहां पर जाके उस लिंक को टच कर दीजिए। आप मुफ्त में इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़कर सेवाएं प्राप्त कर सकते हो।
तो दोस्तों, यह था पूरा वीडियो कि जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की कि मुर्गियां बीमार है या फिर नहीं, पहचानने का क्या है आसान तरीका, और जब आपको पता चल जाए कि आपकी मुर्गियां बीमार है तो किस दवा का करना है आपको इस्तेमाल, जिससे आपकी मुर्गियां तंदुरुस्त रहेगी, आपका फार्म सेहतमंद रहेगा और आपको आपके फार्म से लाखों का मुनाफा यहाँ पर प्राप्त हो पाएगा। तो दोस्तों, आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal व्हाट्सएप number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर यहाँ पर विनती करता हूँ। दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएगी। इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय-समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको सदैव मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।